मि nessa इंडियन पैलिटी एक इसा सब्जेक्ट जो हर benefit si ए paradox ने पीजाम हो फिर अपका वनडे एक्जाम ये फिर आपका यूपिए सी जैसा बड़ा एक्जाम ही क्यूँ क्यों मिल जाते हैं ठीक एक है आज को हमारा जुढले के चलेंगे कि इंडियन पैलिटी से किस इस टाइब के questions आते हैं क्या क्या हमारे वीडियो लेक्ट्टर की series में रहने वाला है क्या questions आपको देखने के मिलते हैं और कौन से questions आप से कैं समझने से पहले कौन से कंटेंट आपके Important है और का संसे कंटेंट आपके लिए इंपर्ट्ट नहीं है यह चबिक आपको इसकी जानकारी नहीं है कोई भी सब्ढ़ लीजिए आपका सब surrounding हैं और स्वागत है हमारी चलना है आप इसको लाइक कर दीजे अभी वीडियो को और हमारे चनल को सब्सक्राइब कर लीजे ताकि आने वाले जितने भी लेटेस्ट वीडियो हैं उनकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए ठीक है और नीचर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसको जोन कर लीजें उसको जोन कर लीजें ताकि अब भी यहाई चाहिए आप लेकर लाइंगे लेके चलेंगे मेंली हमारा जो फोकस रहेगा वो यूपीस सी प्रिलैम्प पे रहेगा चुक्कि डेट जो है 27 जून 2021 ती लेकिन आप इसको पोस्टमेंट कर दिया गया थोड़ा सा और यह किया जा चुका है दस अक्टूबर 2021 ठीक 2020 में भी ऐसा ही हुआ था 2021 में ठीक है तो इस लिए आपको समझ चला होगा कि किस टाइप के कोशन्स आपको मिलते हैं आपको बहुत इच्छा चांस मिला है कि आप अच्छे से बेटर तरीके से अपने जो भी सब्जेक्ट आपके इनकम्प्लीट हैं उनको कम्प्लीट कर वाएं ठीक है तो यहां पे से इस सेकेंड वेप को ज्यादा से ज्यादा कम किया जा सके और थर्ड वैप से बचा जा सके जब्सक्राइब ना पाएं इसके लिए हमें प्रोटक्शन करना बहुत जरूरी है पहले हैंड सेनिटाइज करना यानि वाश करना दूसरा हमें मास्क लगाना और घर वालों की ठीक है यह वही टाइम है जो आप अपने घर वालों के सब इस पेंड कर सकते हैं तो चलिए सुरू कर रहा है उपना वीडियो इंडियान पॉलिटी में किस किस टाइप की कोशन पूछ जाते हैं तो यह मेरे पास इंडियन पॉलिटी की पीडियाफ एवलेवल है तो यहां सब्सक्राइब नहीं कर रहा हूं और सभी लोग कहते हैं और मैं लास्ट इहां पर नहीं होने वाला जैनी इंडियन सिर्फ अभी नहीं आगे भी कई साल हो में रहे गा तब तक यह चलती रहेगी इसका यह ना कि की पॉलिटी जो बनी है M लच्मिकांद की सीदे ही जो नया निवली अडिशन है इसकी पीडिएफ आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी ठीक है वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं और साथ ही साथ हम वाट्ट सब गूर्प से भी डाउनलोड कर सकते हैं लेकि इसी के बेस पर हम पढ़ाएंगे आपको कि यानिकी पीडिएप से ही जो मेन डेटा होगा वही हम आपको पढ़ाएंगे अब इसमें हमने कुछ आपको हाइलाइट करके वर्ट्स रखे हुए जहां से कोशन्स आपके आते हैं तो एम लचमी कांथ के बारे में इतना फे है तो इन्होंने पॉलिटिकल साइंस पर ही अपनी पोस्ट के जो डिगरी की है इसलिए इनको एक तरीके से नॉबल माना जाता है कॉंस्टिटीशन का में हमारा कंटेंट क्या रहेगा वह मापको बताने वाले हैं कि सब्सक्राइब यहां पर देखिए यह वाइस आपका ब डेटा दे रखें आप यहां पर देखिए त्वयल ट्वयल ट्वयल नाइटीन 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 और टुथावड़न फोर में ट्वैंटीटीटू कोशन ठीक इसी तरह से अगर मैं आपके फॉर टू फाइव यह लास्ट देखू तो मुझे समझ जाता है नाइन्टीन में 15 कोशन ऐटीन में 15 कोशन सेवंटीन में 22 कोशन चल लाओं तो मुझे 17-18 कोशन मुझे हर साल नजर आ रहे हैं है ठीक है हर साल आपके कोशन पूछा थे सेवंटीन टू एटीन कोशं का मीनस है अगर आप 20 कोशं मालनी तो यानि 40 मार्ट तो आपके सिर्फ और सिर्फ पॉलिटी से पुछा लिए अब 40 मार्ट मैसे आपको कितने मार्ट ला पाते हैं यह सब आप डिसाइड करते हैं अपने बुद्धी मत्ता के अकॉर्डिन यह इं से और आप आता हुआ कोश्यं है कि अगर जाते बात करेंगे यहां पर समझेंगे में किस टाइप केी गोंशन आपको देखने को मिलते हैं यहाँ पर देखिए को अ यहाँ बेस्का यहाँ बेढ कि मेन अगर देखे जाएं तो 2000 में बनलाक दो उन है थर्टी कोशन्स यानि की टोटल और मिला कि मतलब फास्ट पेपर सेकेंड पेपर यह सब्सक्राइब करूं तो मुझे सब्सक्राइब जाता है कि अपके कोशन्स आपके हर साल आपके पूछ है तो आपको बेसिक यानि कि आपकी प्रिलम्स पड़ रहा होते हैं तो इसी लगबख आपका फिंटी पर्सेंट डीटा जो है फिफ्टी पर संट डीटा इसी बुक से आपका कवर जाएगा प्रिलम्स के लिए और मेंस के लिए सिर्फ पॉलिटी की बात कर रहा हूं है ठीक है पॉलिटी की बाकी अदर की ने पॉलिटी में 60% डीटा आपका कबर हुजाने वाला है और वाकी आपकी जो चीज़ें आएंगी यहां पर देखिए कह रखा है अब टेबल जो भी आपको करा रहा है मांक्स किस किस टाइप के आपके कोशन साते हैं इनकी अधर बुग है जिसका नाम है गवर्नेंस ऑफ इंडिया ठीक है गवर्नेंस ऑफ इंडिया वो इसको अगर म से मिल जाते हैं कुछ हमारी माइंड माइंड होता है अब डाउन हो जाते हैं या नहीं लगवागा से पढ़ने में ठीक है जो भी आपको नजर आ रही है इस बुक को पढ़ने में आपको कितना बड़ा डिफरेंस नजर आता है कि इस तरह से हम वो बारिक्या यहां पर बढ़ने वाले कि किस किस तरह से आपको क्या क्या करना चाहिए अब कि उच्पर्स हमें यह बताता है इस्टाॉरिकल बैक्राउंड घर करना से हिलग आपका हर साल दो से कोशन आपके पूछे जाते हैं ऐसा होता है हर साल आपका होता है जासे अगर बात करो प्ॉलिटीज के अगर रिस्टोरिकल वैग्राउंट से इस टाइप के कोशन आते हैं तो मेशन उटता है वो आपका वह व गएक्ट से, यानि कि रेगलिक्तिक अक्ट 1813 से मेंली सबसे ज्यादा मुझे कोशन इसी से देखने को मिले हैं 2018 में भी और 2019 में भी इसी टाइप के कोशन्स आपको देखने को मिले थी ठीक है अब यह चार्टर एक्ट क्या है और किस तरह से आपके कोशन्स पूछ जाते हैं जब आप इसके बारे में जानकाई रखेंगे तो सारी चीज़ें आपको समझ में आ रही होगी तो आ रही है तो नीचे सब्सक्राइब करते हुए और लाइक करते हुए चलते चाहिए ठीक है जैसे यहाँ प्रोपर क्लास शुरू होगी तो बैसे हम आपको सारी चीज़ें परवाइड करांगे सुरू कर देंगे और एक और बात इस सारी जितने भी क्लासस होंगी आपकी प्री क्लासस होंगी ठीक है फ्री क्लासस कोई भी आपको पेड कोर्स नहीं किया जाएगा आपको कोई भी पैसा नहीं पढ़ने वाला तो सारी चीज़ें आपको फ्री में मिलेंगी इसलिए आप जरूर जवाइन हो जाईए सब्सक्राइब कर लिजे और हमारे साथ रेगुलरली अपना बनाया रखिए ताकि आप जादर से जादर यहां पर गेंड कर स हमारे चैप्टर है वह है हिस्तोरिकल डैग्डांड तो सिर्फ आपके इतना पोर्षण जो आपका नजर आ रहा है ठीक है इतने पोर्षण से कई टाइप को कोशन आपको देखने पी मिल जाएंगे कई कोशल आपको देखने को मिल सकते हैं जैसे पहला आगर लाइन में इंके टो आए थे लेकिन एक प्राइबिट इंटर यहां पर किन एक पर्मीशन लें थे लेकिन एक प्रिम और पर करेंगे उसके बाद इसको इंफिनिट टाइम के लिए एक्स्टेंड कर दिया गया था वह भी हम जब हिस्ट्री पढ़ेंगे तो इसमें बहुत अच्छे से करके रखा हुआ है आपकी स्पेक्ट्रम हम पढ़ेंगे आपकी मॉडरन इंडिया यानि कि अच्छे से डिस्क्राइब करके रखा हुआ है कि कुछ पर्मिशन से कुछ छूट इनको एवलेबल थी कि कुछ पैसा वहाँ पर देना पड़ता था बाकी अपनी मनवर जी यहां पर चलाते थे ठीक तो उसी डियूरेशन में क्या है क्या है कुछ यहां पर हुआ करती थी कुछ और यह बात है सेवन्टीन एंडिट इनको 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 रभीया हुआ बहुत ज्यादा खतरनाक हो गया यानि कि लोगों को लूट ना लोगों को टॉर्चर करना किसानों को जब्रदस्ति किसी नील की खहिती कराना इस टाइप के को इनके जो रभीय हो गए वो बढ़ने लगे उसके बाद सेवन्टीन एंडिट सिक्स्टी एंड फाइब में कंपनी ने क्या का कंपनी चांती थी कि कि किसी ना किसी तरह से हम अपनी कंपन इस aIF कंपनी का मतलब है जो ब्र пришster यहां पे आय थे जो पहली कंपनी यहां पर ब्रेटिस एस इसी तरह से प्रेटिस इस इस प्रॉड़ा है उन पर infinite time के लिए जब इन्होंने छूट दे दी तो क्या हुआ company के जो worker थे वो क्या करते थे किसी ना किसी तरह से tax बसूलते थे अब जो tax बसूलने गए तो वहां पर क्या हुआ उन्होंने घूस ले लिए एक तरीके से corruption ले लिया ठीक है ये company का rule था लेकिन बाकी छोटे छोटे जो अधिकारी थे वो इस rule को नहीं मानते थे वो क्या करते थे वो जाते थे किसी ना किसी तरह से उनसे tax लेते थे या उनके जो भी मवेशी होते थे गाए वैस या फिर जो उनकी खेट या जो उनके बच्चे हुए गहने वगरा सब ल हुआ तो company इस तरह से क्या company को कोई tax नहीं मिलता और चोटे-चोटे जो अधिकारी थे चोटे-चोटे जो टेक्स वसूलने वारे लोग थे करमचारी थे वो ज्यादा अमीर होते चले आ रहे थे इसी को देखते हुए दिये हैं जो company ने क्या क्या एक सिस्टम मनाया इसको उ इसी डिया का मतलब है इसी डियुरेशन में यानि क्या दर किएगा यह आपका डियुरेशन है करीब 1756 ठीक है 1756 पैन की प्रॉब्लम नहीं है मैं यह पर पहली बार पैन चला रहा हूं वैसे दो मैं बोड पर पढ़ाता हूं इसके बाद से माना जाता है ब्रिटिस ने रियल में पॉलिटिकल यहां पे एजिंडा खेलना शुरूर दिया ठीक है उसके बाद जब उन्होंने देखा कि भाई company का लॉस में जा रही तो बचाओ इसको तो company को बचाने के लिए क्या किया इन्होंने कई सारे सिस्टम लाए एक रयत बाड़ी सिस्टम था दीवानी सिस्टम था ठीक है और दो तीन सिस्टम थे उनको लाना यहां पर शुरू कर दिया तो उसी में यहां पर यहां पर दे रखा है दीवानी सिस्टम यहां पर आप देख सकते हैं दीवानी दीवानी सिस्टम में क्या था जो भी इसमें तीन आपके लिए गए पहला था आपके बेंगॉल दूसरा था बिहार तीसा था ओडिसा क्योंकि बेंगॉल बिहार ओडिसा लगबग आपस में जुड़े हुए थे तो इसलिए इन तीनों प्रिवियंस को दे दिया गया गवर्णर बेंगॉल को कि भाई दीवानी इंडिया उसके बाद क्या हुआ जब आप जानते हैं 1857 का जब यह दूआ ठीक है बहुत साही लोग अगर मैं पूछ हूँ आप से यह कुशन पूछता हूँ कि आप बताईए हम जो ब्रिटिस का ब्रिटिस ने डारेक्ट जो अपना कबजा लिया था मतलब सीधे ही क्राउ उनका जो रूल आया था ठीक है क्राउन ने जब इस ऐसे कह सकते हैं जब रूल लेकर आई थी जब डारेक्ट रूल करना शुरू किया था तो वो डूरेशन या वो यह कौन सा था ठीक है बहुत सारे आंसर देंगे 1857 रिवोल्ट आफ रेवल्यूशन यानि कि जब आंदोल रहती है तो उन्होंने क्या किया था डारेक्ट ही यहां पर अप अपना साशन सुरू कर दिया था लेकिन एसा नहीं है ठीक है उसके एक साल भाद क्योंकिiséelar 1857 की डूरेशन में ठीक है अक्टूबर के करीब में 1857 अक्टूबर में रेवल्ट हुआ था रेवलेशन हुआ था उसके ठीक एक साल में यानि कि वो एक रेजुलेशन पास करने है कि कुछ प्रॉसस होती है वो पास होते होते 1858 शुरू हो गया था तो यहीं पे आप देख सक झाजन और यह जो इंडिया की हें इंडिया पे रूल जो है बहुत सब्सक्राइब मनेंगे कि इंडिया का घoses قब हुआ आप मनेंगे कि 1947 तक हुआ है ठीक है उसके बाद भी कुछ टाइम तक इंडिया पर है कि रूल होक्पर है का प हुआ जब負क क ćmamारा constitution बन कर कर तयार नहीं हो गया आजादी तो हमें मिल गई 15 अगस्त 1947 लेकिन आजादी फुली आजादी जो हमें मिली वो हमें मिली 1950 में जब हमारा सम्मिधान बनकर तयार हो गया ठीक है तो इस तरह से जो हम देखेंगे विट इंडिपिनेंस केम तो नीट वर फॉरे कॉंसिशन की जरूरत हुई हमें तो उसी डूरेशन में जो हमारा पहला हिस्टोरिकल पॉइंट है उसमें हम देखेंगे क्या पहला है कंपनी का रूल यान की कंपनी रूल 1773-1858 दे क्राउन रूल 1858-1947 ठीक है 1947 तक लगवक हमारे रहा था उसके बाद विटिसर्स तो यहां पे काम करते रहें आप जानते हैं कि मांट बेंटन जो थे मांट बेंटन उनको गवर्नर बनाए रखा गया 1950 तर ठीक है आजादी के बाद भी मांट बेंटन जो थे वहां के इंडिया के गवर्नर बने रहें तो इस तरह से आप कह सकते हैं कि फुली जो आजादी हमें मिली वो आपको 1950 में मिली जब हमारे कांस्ट्यूशन बनकर तयार हो गया अब क्यूंकि कांस्ट्यूशन जब बन इसाज जाएगा सिंदृट है इस तरह से जो वर्स भर्ड है उसमें वर्ड में चकीडार का मतलब है हमारा जो देश है वो सिर्फ और सिर्फ कि यानि कि जन्ता के जलेγा और गार्व कि हैं लाइट लाइट कर सकती है ना ही हम किसी एलाइट पॉवर के अंडर में रह सकते हैं ठीचा सब्सक्राइब है अब हम पूरी बाकी आपक माहें प्रवाइंट होगे उसको हम यह तो बांक के yeah के वीडियो यह complete होगया है और अगर आपको कोई क्यूरी है कोई आपसे कोई भी पॉइंट है कोई भी आपको नोटिस देना है कोई information देनी है कोई सजेस्ट करना है सजेशन देना तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स आपके लिए है वहाँ पर जाईए आप अपना कमेंट होड़िए उसके साथ साथ आप हमें वाट्सप ग्रूप में जॉइन कर सकते हैं वहाँ पे आप चैट कीजिए वहाँ पे हमें कन्फर्म कराइए कोई भी इसू हो तो ठीक है और आई होप आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा और इस्टे सेफ इस्टे टीन